हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली 3.3 का छठा सवाल हल करेंगे। बाकी सभी सवालों के लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप सभी सवालों को देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो छठा सवाल है, किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोणों के माप बराबर हैं, यानी कोई समांतर चतुर्भुज है और इसके दो आसन्न कोण बराबर माप के हैं। ठीक है, हमें इस समांतर चतुर्भुज के सभी कोणों की माप ज्ञात करनी है। तो चलिए सवाल को हल करते हैं। एक एक चीज़ अच्छे से समझाऊंगा, सवाल आपको समझ में आ जाएगा। तो बच्चों सवाल में हमसे बोला है किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोण बराबर माप के हैं, ठीक है, लेकिन हमें इन आसन्न कोणों की माप नहीं दी हुई है, बस इतना बता दिया है कि आपस में बराबर है। तो सबसे पहले तो बच्चों हमें इन कोणों को अपनी तरफ से एक्स एक्स मान लेना है। ठीक है, तो सबसे पहले हल में हमें लिखना है, माना समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोणों में प्रत्येक कोण की माप एक्स है। हमने क्या किया, हमने दो आसन्न कोणों में प्रत्येक कोण एक्स एक्स का मान लिया। ठीक है, देखो यहाँ पर मैं एक समांतर चतुर्भुज की रफ आकृति बनाता हूँ, आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ बच्चों मैंने एक समांतर चतुर्भुज की रफ आकृति बना दी। ठीक है, अब हमसे बोला है कि इस समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोण बराबर माप के हैं। तो बच्चों आसन्न कोण क्या होते हैं, अगल बगल के कोण आसन्न कोण होते हैं। कोण ए और कोण बी ये दोनों अगल बगल के कोण हैं, ये आसन्न कोण है। ठीक है, तो यहाँ पर हमसे बोला है कि आसन्न कोण बराबर माप के हैं, लेकिन हमें इनकी माप नहीं दे रखी है। तो हमने यहाँ क्या किया है भाई, इनकी माप एक्स मान ली है। मान लो कोण ए एक्स है, ठीक है, तो भाई कोण बी कितना हो जाएगा, ये भी एक्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें इन दोनों कोणों की माप बराबर दे रखी है। ठीक है, तो यही चीज़ मैंने यहाँ लिखी है। क्लियर हो गया? ठीक है, अब क्योंकि बच्चों हमें ये पता है समांतर चतुर्भुज के आसन्न कोण संपूरक होते हैं, यानी अगर हम समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोणों को जोड़ते हैं तो बराबर योगफल हमें 180 अंश मिलता है। ठीक है, तो यहाँ हमें क्या करना है, इन दोनों कोणों को जोड़ना है, यानी x plus x, ठीक है, बराबर हमें कितना मिल जाएगा, 180 अंश। क्यों? क्योंकि भाई दोनों आसन्न कोण हैं और समांतर चतुर्भुज के आसन्न कोणों का योगफल 180 अंश होता है, यानी ये संपूरक कोण होते हैं। ठीक है, तो यहाँ ब्रैकेट में हमें कारण लिख देना है, समांतर चतुर्भुज के आसन्न कोण संपूरक होते हैं। संपूरक कोणों का मतलब होता है बच्चों ऐसे कोण जिनका योगफल 180 अंश होता है। ठीक है, तो यहाँ हमने कारण भी लिख दिया। अब देखो बच्चों, x plus x कितना हो जाएगा ये भाई 2x, ठीक है, और बराबर कितना है 180 अंश। अब यहाँ से बच्चों हमें क्या करना है, x का मान निकाल लेना है, और x का मान मिलते ही हमें इन दोनों कोणों की माप मिल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ x का मान निकालने के लिए हमें क्या करना है, बस इस दो की साइड चेंज कर लेनी है, ठीक है। तो यहाँ रहेगा x और बराबर में है 180 अंश, ठीक है। अब इस दो की साइड चेंज करेंगे, ये x के साथ है गुणा में, यहाँ कोई भी चिन्ह नहीं है तो यहाँ है गुणा, ठीक है। और गुणा की संख्या साइड चेंज करने के बाद आती है बटे में, तो दो आ जाएगा 180 के बटे में। अब दो से 180 को हम भाग दे लेंगे तो भाई हमें नब्बे अंश मिल जाएगा, यानी दो से 180 नब्बे बार में कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ हमें x बराबर मिल गया नब्बे अंश, ठीक है। अब देखो बच्चों, हमने ये कोण x माना है और x का मान हमें कितना मिला, नब्बे अंश, यानी ये कोण हो जाता है नब्बे अंश का, ठीक है, कोण A। तो कोण B भी कितना हो जाएगा, नब्बे अंश का, क्योंकि दोनों ही x x हैं, ठीक है। अब इन दो कोणों की माप तो हमें मिल गई, अब बचा ये वाला कोण और ये वाला कोण, इन दोनों कोणों की माप भी हमें ज्ञात करनी है। तो देखो बच्चों, क्योंकि हमें ये पता है कि ये एक समांतर चतुर्भुज है और समांतर चतुर्भुज के आमने सामने के कोण बराबर माप के होते हैं, तो कोण ए के सामने है कोण सी, ये दोनों बराबर माप के होंगे। कोण ए नब्बे अंश है तो कोण सी भी हो जाएगा नब्बे अंश, ठीक है। इसी प्रकार से कोण बी के सामने है कोण डी, कोण बी नब्बे अंश है तो कोण डी भी हो जाएगा नब्बे अंश, यानी इस समांतर चतुर्भुज के सभी कोण नब्बे नब्बे अंश के होंगे, यानी प्रत्येक कोण नब्बे नब्बे अंश के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें फाइनल आंसर लिखना है, इस समांतर चतुर्भुज का प्रत्येक कोण नब्बे अंश का है, यही हमारा उत्तर हो जाता है, ठीक है। हमसे इस सवाल में सभी कोणों की माप पूछी गई है, तो हर एक कोण की माप क्या है, नब्बे नब्बे अंश है, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर। उम्मीद है सवाल आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो क्लास।